असलाम अलेकुम दोस्तों ताबानी पंजवानी ग्रुप के साथ मैं मुहम्मदी पंजवानी आप लोग की खित्मत पे हाजर हूँ आज को जो हमारा टॉपिक है वो थोरा ओइल से रिलेटेट है कुरूड ओइल की दास्तान आज मैं आपके सामने शेर करूँगा कि क्रूड वाल के क्या मसले मसाइल हैं और क्या ऐसी चीजें हैं जिस वजह से हम देख रहे हैं कि दुनिया में जंगे हो रही है इस नेशनल डिसोर्स को लेकर और जो मामलात है वो बिगड़ते जा रहे हैं वंस अगेन हमारा जो मौकफ है तावानी पंजवानी ग्रुप का और हमें जो नजरिया नजर आता है इसके साब से अगर हम देखें तो यह सारी रिसोर्स की जंग है इसमें ना कोई नेशन इंवाल्व है ना कोई रिलिजन इंवाल्व है रिलिजन जितने भी हैं जितने भी फिरिकें हैं वो सब जो है वो अमन के दर्स देते हैं पीस का दर्स देते हैं तो religion इसमें कोई involved नहीं है इसमें involved करा जाता है इसमें थोड़े elements डाले जाते हैं ताके यह मामला जो है वो resources के नहीं नजर आए और कोई और मामला नजर आए तो पुरी दुनिया में यह चल रहा है और अप से नहीं चल रहा है यह आप देखें तो सदियों से यह मामला चल रहे हैं थोड़ा बहुत recent आपके साथ history share कर दूँ जो 1971 से पहले अगर हम मामला दे हैं पुरी दुनिया के तो पुरी दुनिया की जितनी भी central banks थी वो जो अपनी currency है उसकी backing gold में करती थी और gold में मामला चलते थे इसमें US के 37 सदर जनाब रिचर्ड निक्सन साब हैं उन्होंने 1971 में एक बहुत बरा announcement किया और जिसे निक्सन शौक के नाम से तारीक में याद किया गया जो अमरीकी लोग है वो इसे निक्सन शौक के नाम से जानते हैं उन्होंने जो ये central banks में gold की backing होती है उन मामला को खतम कर दिया और जो नया formula लेकर आए कि जो पुरी द दुनिया जो तिजारत करेगी वो डॉलर में करेगी क्योंकि डॉलर जो था वो universal currency थी पुरी दुनिया की और करेगी और petrol की lane देन भी उससे होगी और उस टाइम पे हमने देखा कि जो middle east है middle east में हमने देखा कि काफी जादा ऐसे resources बन रहे थे oil and gas के जिसको avail किया और US ने ज चलाया जाए वहाँ पे control हासिल किया जाए और जो के उन्होंने किया उन्होंने जो है वो जो हमें सब को पता है कि जिस हिसाब से सल्तनत्य उस्वानिया थी उसको भी मामलात को change के आले सौूथ को लाया गया Lawrence of Arabia पुड़ी दुनिया को पता है कहां से ये तहरीक शुरूवी कहां से मामलात शुरूवे पुड़ी दुनिया इस मामलात को जानती है इसकी तारीक माप जाएं तो आपको पूरा पता चलेगा कि किस हिसाब से जो है वहां के regime को change किया गया पावर regime को change किया और इसके उन्होंने जो है वो ये तेल सारा import करना शुरू किया refine करना शुरू किया और पुड़ी दुनिया में supply करना शुरू किया जो मुल्क इस मामलात को agree नहीं करते थे उन मुल्कों में जंगे भी हमने गल्फ वार देखा इस duration में हमने काफी इसे मामलात देखे रीसंट हमने एक बहुत बड़ा event देखा जिसने पुड़ी दुनिया को बदल दिया पुड़ी दुनिया की तारीक को बदल दिया और जो है पुड़ी दुनिया में हमने देखा कि war on terror के नाम से एक जंग छेर गई जिसे हम incident को कहते हैं 9-11 का वाकिया 9-11 के बाद अगर हम देखें तो ये जो मामला थे 9-11 के जो वर्ल्ड रिट सेंटर का जो incident था और 9-11 अटेक्स थे इसमें जो मामला दिये गए वो सारे resources के थे लेकिन इसको जो है religious एक element दिया गिया मुसलिम उम्मा मुसलिम कम्यूनिटी को उसमें टार्गेट किया गिया और उसके बाद से हम देखें तो मुसलिम क interpretation इसलाम में उन मामलात को डिवाइट करके उससे play किया गया और वहां पर मुलकों पे जंगें मुसलित की गई हम अगरा देखें तो लबनान में मामलात हुए सीरिया में मामलात हुए एराक में मामलात हुए अफगानस्तान में मामलात हुए तो यह सारे Muslim मुमालिक थे और वहां के resources पे काबिज होने की कोशिश की गई वहां के resources को यहने मामलात को खतम करनी की कोशिश की गई और एक control हासिल करनी की कोशिश की गई 2008 में अगर हम देखें तो USA ही centered हम देखें तो एक economic bubble था जिसे housing bubble कहा जाता है housing bubble जो है वो burst हुआ और उसका पूरा impact पूरी दुनिया में आया इसके बाद हमने देखा कि जो दो superpower जो है next superpower जो बनने जा रहे थे उन्होंने इन चीजों को realize कि किस हिसाब से US से यह सारी manipulation maintain होती है मामला चलते हैं और जो मामला चलाए जा रहे हैं वो किस हिसाब से resources की जंग है resources के मामला थे तो चाइना और रेशिया ने कोशिश की कि वो दुबारा वो ही setup लाने की कोशिश किया जाए जिसकी बिगार शुरू की थी यूएस के सेंटी से प्रेसिडेंट जनाब रिचर्ड निक्सन साब ने उन्होंने जो है अपनी currency को backing देना शुरू किया गोल्ड से इसके बाद हमने देखा कि गोल्ड में जो है गोल्ड प्राइसिस वो काफी जादा सर्ज हुए और चाइना ने और अशिया ने पूरी तरह से कोशिश की कि अपनी central banking के निजाम को गोल्ड से backing की जाए अभी भी हाली आगर हम देखे तो प्राइमिर श्रमरान खान साब भी जो है वो इसी model को अनकरीब अपना आना शुरू कर देंगे जो के हमारे जो हमारी एकॉनमिक है मारी माशी सूरत अहले काफी जादा बैटर होगा वो इन मामला पर गए और उन्होंने जो है स्लोली ग्रेजुली जो यूएस ट्रेजरी बांड थे उनको कनवर्ड करना शुरू किया गोल्ड में और गोल्ड में हैं तो मजभी दो सेक्ट हैं दो माइंड सेट हैं एक रोमन क्रिष्टन है एक और्थोडोक्स क्रिष्टन है लेकिन इन मामलात को दवाया जाता है मामलात को भाड़के नहीं दिखाया जाता क्यूंकि इसमें रिलिजिस एक्सपेक्ट ही नहीं लेकिन जो लोग रिलिजिस इसे मामला देखते हैं जिसे क्रिप्ष्टैन कम्यूटी है ब्राद्री जो है वो इसको एक्सक्रेक्ट से देखarias तो जो रॉमन कैठलिक हैं व जो orthodox हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि वो रशिया की तरफ ली करें वो रशिया की तरफ जाएं तो इस तरह के मामलात हैं कभी भी इस तरह की जंगे जो होती हैं इस तरह के मामलात होते हैं उसका तालुक रिलिजन से बिलकुल नहीं होता है religion का इसमें दूर दूर तक कोई तालुक नहीं है लेकिन कुछ elements इसे बनाया जाते हैं कुछ मामलाद इसे चलाया जाते हैं कि religious मामलाद नज़राई भी हालिया हम अगर देखें पिशावर में अभी incident देखा पिशावर में जो धुमाका हुआ है और हमारी जो शिया कमुनियोटी है उस पे काफी ज़्यादा मामलाद वें हैं तो हमारे ग्रुप की भी जो है वो काफी ज़्यादा condolences है उस community के साथ लेकिन once again ये जो है वो किसी किसम का religious मामला नहीं है ये मामलाद बनाये जा रहे हैं बिल्डप किये जा रहे हैं ताके जो बलोचिस्तान का एडिया है वो मामला थोड़े अलग हो और वहाँ पर थोड़ी बहुत uncertainty हो उस पे मामलाद funded है अगर हम देखे तो हमारा परोस्य मुल्क इंडिया जो है वो पूरी तरह से कोशा है किसी भी तरह पाकिस्तान में डिविजन पैदा की जाए लोगो को डिवाइड किया जाए डिवाइड और रूल की policy अपनाए जाए अगर हम मुस्लिम उम्मा यग जहती में आ जाते हैं और हम unity का मुझाहरा करते हैं और एक दूसरे के मामलात को समझते हैं गोना गोनी लाते हैं डाइवर्सिटी को समझते हैं तो हम जो है इन मामलात को easily sort out कर सकते हैं और ये मामलात कभी religious element पे या religious angle पे जाने नहीं दे सकते हैं तो हमें जो है बहस्त पाकिस्तानी हम सब को united रिना है पुरी दुनिया को मेरी तरह से यही message है कि हम सब को united रिना है इसमें religion का दूर दूर तक कोई तालुग नहीं है ये मामलात बनाए जाते हैं वो elements को pinpoint किया जाता है जो के वहां के लोगों की वहां के मुकामी लोगों की weakness होती है दुबारा थोड़ा topic पर आते हैं तो crude oil के जो मामलात है वो इसी तरह से बनाए गए कोशिश किया गया क्यूंकि पुरी दुनिया में जो है ये fossil fuel वो पाया जा रहा है और अभी भी उसके मामलात है लेकिन दिखाया ये जा रहा है कि ये जो fossil fuel है वो slowly gradually हमारे दुनिया में खतम होता जा रहा है इसके जो मामलात है वो slowly gradually खतम होते जा रहे वो दिखाने का एंगल ये है कि clean energy पर लेके जाना है United Nations भी कुशिश कर रहा है कि CO2 emissions जो मुल्ट जादा निकाल रहे हैं उन पर पाबंद्या लगाई जाएं इस वज़ा से हम देख रहे हैं कि कोल के prices भी surge हो रहे हैं और कोल माइनिंग बंद्ध हो गई है काफी इसे मुमालिक हैं जिन्होंने कोल माइनिंग बंद्ध कर दी है जिनको ये खत्रा है कि United Nations उन पर sanctions लगा देगा CO2 emissions करने के वज़ा से तो वो भी alternate energy की तरफ जा रहे है तो पुड़ी दुनिया एक तरह से देखा जा तो clean energy की तरफ जा रही है global warming का भी एक मामला चलाया गया है तो इन सारी चीजों को मतेरा तरकते हुए जो अभी हम चीज़े देखेंगे आगे हम दो साल में चीज़े देखेंगे तो पुड़ी दुनिया के demographics चांज होंगे पुडी दुनिया के नक्षे चांज होंगे पुड़ी दुनिया के मामला दोबारा चांज होंगे जसे हमने पिछले सदी में देखा कि जो नक्षे बने जो भी recent हम हम नक्षों में रहते हैं रीसन हम जिन ममालक में रहते हैं bet Crispin Solid यह साल प्राइन है इससे पहले अलग नक्षा थे तो अब जो है वह एक अलग नक्षा बनाया जाएगा एक अलग मामला चलेंगे लोग की जो priorities हैं जो nations की priorities हैं वो एक दूसरे से मुक्तलिफ होंगी इसमें जो block बनता जा रहा है उसमें हम देखें तो काफी जादा development होती जा रही है इसमें हम देखें तो एक block में जो है वो US है एरान उसमें मिलता वा नजर आ रहा है बरतानिया है यूरपन मुमालिक है फ्रांस इसम और इंडिया है इंडिया बहुत बड़ा major player है हमारे खिते का भी और उस block का भी बहुत बड़ा major player है दूसरे block में अगर हम देखें तो पाकिस्तान है रशिया है तुर्की है मलेशिया है चाइना है और सिर्लंका है और अभी जो लग रहा है कि सौधी अरब भी जो है वो इस ब्लॉक में आने की इस ब्लॉक में शमूलियतिक त्यार कर लेगा तो पुड़े दुनिया के डेमोग्राफिक स्चेंज हो रहे है वंस अगेन यह रिसोर्स की जंग है और यह जो मामलात है वो दो नजडियों पे डिवाइड़ेट है इसका religion से कोई तालुक नहीं है तो मेर डिवर्सिटी को जो है वो प्रोमोट करना होगा हमें एक दूसरे को अंडेस्टेंड करना होगा हमें एक दूसरे के मामलात को समझना होगा एक दूसरे को स्पेस देना होगा और एक दूसरे के जो बिलीव सिस्टम है उसकी रिस्पेक्ट करनी होगी तो यह हमारी तरफ से ताबानी पंजवानी ग्रुप की तरफ से आप लोग को मेसिज है इसके साथ अगर हम देखें तो क्रूड आइल के यही मामलात है आगे जाके जो है पूरी दुनिया क्लीन एलर्जी पे जाएगी वो पूरे दुनिया के जो मामलात है वो चेंज होंगे CO2 missions और डिफरेंट चीजों के साथ से पूरी दुनिया जो है वो चेंज होगी तो यहना कोशिश कीजिएगा कहीएगा कि आप आक जो है अकॉरड नीब करें जो आब भीजनस करते हैं आप जो काम करते हैं आप सर्माऎ काकरी करते हैं तो आप according ली करें उमीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी मजीद वीडियो के लिए हमारे इस ग्रुप तावानी पंजवानी ग्रुप को जॉइन करें हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें बैल आइकन को हिट करें कमेट सेक्षन में पने